जैशी कृष्णा दोस्तों, आज की कहानी है उत्थान और पतन के कारण जब धर्म राज युदिष्ठिर को ग्यात हुआ कि भगवान कृष्ण गोलोक चले गए तब उन्होंने अर्जुन से कहा कि अब हमें भी यहां से चल देना चाहिए सबने राजिसी वस्त्र उतार कर वलकल वसन पहन कर भारत की परिक्रमा प्रारंब की युदिष्ठि, भीम, अर्जुन, नकूल, सहदेव और द्रौब्दी नीचे द्रश्टी किये परिक्रमा करते हुए हरिद्वार पहुँचे तो चार सिंग, साथ हाथ और तीन पैर वाले एक देवता ने आकर रास्ता रोग दिया जब उससे पूछा कि ऐसा क्यों तब उसने उत्तर दिया कि कर्ज मार कर जानने वाले को रास्ता नहीं मिलता भाई क्या कर्जा है तेरा? उसने कहा कि मेरा गांडी मुझे देदो द्वर्गा रोहन के लिए हिमाल्या पर पहुँच गए वहाँ उन्होंने चारों और बर्फी बर्फ देखी कि एकदम धडाम से किसी के गिरने की आवाज आई भीम बोले कि कौन गिरा? देखा तो द्रौबदी गिर पड़ी थी युदिष्ठिर बोले गिरने वाले को गिरने दे पीछे मत देखो किसी और से किसी की प्रतिक्षा मत करो यदि इस धर्म मार्ग में कोई तुम्हारे साथ नहीं आना चाता तो कोई बात नहीं यह पूशने पर कि द्रौबदी क्यों गिरी? उन्होंने बताया कि द्रौबदी के साथ पाचो पांड़ों का एक ही साथ पानिग्रहन हुआ था और उसे कन्या होने की शक्ती प्राप्त थी मैं जब चाहे उन पांड़ों पतियों के लिए कन्या हो जाती थी उसने पूर्वजन में बड़ी तपस्या की थी भगवान शंकर प्रसंद हो गए उन्होंने उसने पांच बार पतिम दे ही कहा तो शिवजी ने उसे पांच पत्यों की पत्यों की प्राप्ति का वर्दान दे दिया द्रॉबदी मूर्चा खाकर गिर पड़ी फिर शंकर जी बोले अच्छा मैं तुझे ऐसी शक्ति देता हूं कि तु जब चाहे कन्या बन सकती है एक बार युदिश्टिर उसके पास थे तो भीम ने देखा कि वे द्रॉबदी के पैर दबा रहे थे भीम ने कहा अरे धर्मराज जी तो नपुनसक है इस्त्री के पैर दबा रहे थे उसने भगवान कृष्ण को बताया तो वो बोले अरे तू भी तो ऐसा ही करता है भीम बोले नहीं महाराज तब श्री कृष्ण जी उन्हें रात्री में घोर जंगल में ले गए और उनको एक पीपल के पैड़ पर बिढ़ा कर बोले भीम यहां से सब देखते रहना डरना नहीं वहां शम्शान में रात्री में बड़ी विशाल सभा लगी सब देवता आए सब अपने अपने सिंगांसन पर बैट गए केवल एक सिंगांसन खाली था भीम ने देखा कि द्रौपदी सभा में आई तो सब खड़े हो गए प्रार्थना करने लगे द्रौपदी की महाबारत का युद्ध चल रहा था उसने बताया कि इस युद्ध में कोई जीवित नहीं बचेगा भीम की गिगी भन गई बोले मेरा तो रिधे बैठा जा रहा है नीचे आकर बोले मैं तो ऐसा नहीं समझता था श्री कृष्ण ने कहा कि चिंता नहीं करो मैं युद्ध में बचने का उपाय बताऊंगा उन्होंने कहा कि इससे वर्दान मांग लो कि हम पाचो भाई युद्ध में जीवित बच जाएं ऐसा ही हुआ भगवान कृष्ण जी ने अपने लिए ऐसा ही वर्दान मांगा कहने का तातपर्या यह है कि द्रोबदी कोई साधरन इसरी नहीं थी वह तो महाकाली काली का शक्ती थी जो सारे महाबारत के युद्ध में खपर लिये घूमती रहती थी परन्तु फिर वह स्वर्ग जाते समय बीच में ही क्यों गिर पड़ी बताया कि वह अपने पाचो पतियों में समान भाव से अनुरक्त ने होकर अर्जुन से अधिक अनुरक्त थी इसी पाप के कारण उसका पतन हुआ अब दूसरी बार गिरने की आवाज हुई तो इस बार सहदे थे यह क्यों गिर पड़े उसे अपनी बुद्धि का बड़ा अभिमान था वह अपने से किसी को भी बुद्धिमान समझता था बुद्धिमान नहीं समझता था इसी के कारण वह गिरा युदिश्टर सब पर बराबर निगा रख कर सब की कमी को जानते थे इसके बाद नकुल धडाम शब्द के साथ गिर पड़े वह क्यों गिरे इन्हें अपने रूप का बड़ा घमंड था वह कहते थे कि मुझे विधाता ने ऐसा रूप दिया है कि मुझे इसमें कोई नहीं हरा सकता इसी घमंड के कारण वह गिरे इसके बाद अरजुन गिर पड़ा पूछा वह क्यों गिरा बताया कि वह कहा करता था कि वह अकेला सारे संसार को एक दिन में जीत सकता है परन्तु महावारत के युद्ध को जीतने में उसने अठारे दिन लगा दिये उस सत्यवादी अरजुन ने अपनी प्रतिग्या पूरी नैकर मित्या भाशन एवं दरपोक्ती की इस और गांडीव का भी अपमान हुआ जब भीम गीर पड़े तो बताया कि वह खाता भुग था कभी व्रत उप्वास नहीं करता था देवता एक बार भोजन करते हैं मनुष्य दो बार दित्य तीन बार जबकि चार या इससे भी अधिक बार तो कुट्ता खाता है धीम बड़ा पेटू था भोजन भट था और उसे अपने बल का शक्ति का बड़ा घमंड था अतव है भी स्वर्वा रोहन नहीं कर सका बीच रास्ते में ही गिर गया अब अंत में धर्मराज और कुट्ता बाकी रह गए सब साथ छोड़ गए इसी प्रकार अंत काल में सब साथ छोड़ जाएंगी केवल धर्म ही साथ जाएगा चारों और बर्फी बर्फ थी हमाल्य के सर्वोच शिखर पर भारत समराज धर्मराज युदिष्टिर खड़े थे अपने कुट्ते के साथ कि उन्हें लेने स्वर्ग का विमान आया कहा चलिए महराज स्वर्ग चलिए धर्मराज ने कहा कि पहले इस कुट्ते को विमान पर चड़ाओ देवता ने उत्तर दिया यह नहीं जा सकता आप विराजे विमान पर तो धर्मराज ने उस कुट्ते के बिना स्वर्ग जाने से इस्पष्ट मना कर दिया जिसने अंत तक उनका मार्ग में साथ दिया जबकि उनके भाई यह पतनी तक साथ छोड़ गए यदि धर्म में कुट्ता भी साथ दे तो उसका भी परित्याग नहीं करना चाहिए धर्मराज के मना करने पर तता उनके द्वारा अपने पुन्य फल का आधा भाग प्रदान करते ही वह कुट्ता जट यमराज बन गया और धर्मराज स्वर्ग लोग को गए इस प्रकार यह द्रश्टान हमें यह भोध कराता है कि भेद भाव, मिथ्या भाशन और एहंकार से पतन होता है जबकि धर्म मागर पर द्रड रहने से उत्थान होता है